नमस्कार दोस्तों मेरे भोजन शाला में मैं इंडू भावसार आप सभी का स्वागत करती हूँ आज मैं आप सभी के साथ मूंग डाल के हलवे की रेसिपी शेयर कर रहे हूँ मूंग डाल के हलवे को बनाने में समय थोड़ा जादा लगता है लेकिन ये हलवा खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है और आपने मेरे स्टेंड मुंग दाल के हलवे की रेसिपी को काफी ज़्यादा पसंद किया है तो आज मैं आपके साथ भेगेवी मुंग दाल के हलवे की रेसिपी शेयर करें हूँ तो आये दोस्तो इसे बनाना शुरू करते हैं और एसी पे अगर आपको पसंद आती है तो विडियो को लाइक करें, विडियो को शेयर करें तो चलिए हलबा बनाना शुरू करते हैं तो हल्वा बनाने के लिए सबसे पहले हम दाल भिगो देती है तो में यहाँ पर एक के टोरी बिना छिलके वाली मूंग की दाल ली है इस दाल को मूंग का मोगर भी कहते है तो इस दाल को में एक बतन में डाल दिया है और अब हम इसमें एक से देड़ गलास पानी डाल देते ह और अब हम इस दाल के बतन को 3-4 घंटे के लिए ढख करके रख लेते हैं ताकि दाल फूल करके सौप्ट हो जाए और यह देखें चार घंटे पूरे हो गए तो दाल हमारी फूल करके सौप्ट हो गए तो अब हम इस दाल को दो बार पानी बैदलते वे अच्छे से मसल करके धो लेते हैरे देसर कि मि avoir धाल को अच्छी तरह से धो लिया है तो ऐब हम इस दाल को मिक्से के जार में डाल देते हैं तो इस दाल को हमें दरदरा सा पीसना है मि extending को एक साथ नहीं क्या है कि मिट्चिको कुछते चलाना है और फिर बंद करनाए और इस तरह से हमें दाल को दरत्वरा सा पीषना है और इसे लिए अगर हम खिली की दाल को दरत्वरा पीषे हैं तो हलव कहने आप मैंने घी के आवशक्ता होगी उतना घी हमें इसमें इसमें इस्तमाल करेंगे अब मिनें हैसे पाजू में तो हम इन्द गरम ढल confident मैं घाल दिया तो ये खाने में और भी स्वाधिस्त हो जाता है तो मेनी हाँ पर सारे ड्राइफ फूर्ट से रोष्ट खल लिए है और अब हम इस कड़ाई में थोड़ा घी ओर डाल देते हैं थोड़ा सा घी हैं हम बचा लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे दरदरी पिज़ी हुई दाल तो मेनी हाँ पर कड़ाई में सारे डाल डाल दी है और अब हम इसको बिल्कुल धीमा कर देंगे और धीमी आज पर इस डाल को 20-25 मिनिट टक चलाते भी भूनेंगे तो अब ये आपको लग रहा होगा कि गड़ाई में बहुत ज़्यादा गी है लेकिन जैसे जैसे हम इस डाल को भूनेंगे वैसे वैसे ये दाल सारा घी सोक लेगी और ये देखें डाल नी सारा घी सोक लिया है तो अब हम डाल को इसे तरह से चलाते वे तब तक के पकाएंगे जब तक के डाल से घी अलग नहीं हो जाता है और ये देखिए दाल को सेखते वे मुझे 15 मिट हो गए है और दाल से घी अलग नजर आने लगा है लेकिन दाल अभी हमारी कच्ची है क्योंकि इसका कलर बिल्कुल नहीं बदला है तो मुंग दाल का हलवा बनानी की में निष्टेप यही होती है कि दाल बहुती अच्छे से सिखी होनी चाहिए अगर दाल अच्छे से सिखी होगी तो हलवा खाने में स्वादिश्ट लगेगा और हलवा खिला खिला सा बनीगा तो दाल को सेखने में बिल्कुल भी जल्दी बाजी ना करें गैस को धीमा रखें और धीमी आज पर दाल को लगाता चलाते वें 20-25 मिट तक भूने ताकि आपका हलवा भी खिला-खिला सा बने और रहें रहें 20-25 मिट हो गए और दाल का कितना प्यारा कलर आया है तो हमें इसे तरह से दाल को सेखना है तो अब हम इस दाल में डाल देते हैं धाई कटोरी दूद मैंने यहाँ पर एक कटोरी दाल ली थी तो एक कटोरी दाल के लिए मैं यहाँ पर धाई कटोरी दूद डाल रहे हूँ और अब हम इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लिया है तो अब हम इसमें एक कटोरी शक्कर डाल लेते हैं मैंने हाँ पर एक कटोरी डाल ली थी तो एक कटोरी शक्कर ली है 20-25 धागे केसर के लिए थी जिसे मैंने गरम दूद में भीगो करके रखावा था तो अब हम इसे डाल करके अच्छे से मिख्स कर लेते हैं तो हल्वे में मिठास कम या ज़्यादा आप अपनी इच्छा के नुसार कर सकते हैं तो हमने हाँ पर चीनी डाली है तो चीनी ने काफ़ी सारा पानी चोड़ती आये हल्वा पतला हो गया है तो अब हम हलवे को तब तक के पका लेते हैं जब तक के चीमी का पाली सूक नहीं जाता है और हलवा गाड़ा नहीं हो जाता है और ये देखें कुछी देर में हलवा हमारा गाड़ा हो गया है और ये कडाई भी छोड़ने लगा है और जो हमने केसर डाली थी तो केसर का कलर भी बहुत ले अच्छा आ गया है तो अब हम इसमें ड्राइ फूट्चर डाल देते हैं जो हमने पहले से रोष्ट करके रखे हुए है थोड़ा सा हरीलाईजी का पाउडर डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं पूरे देखे मेनी यहाँ पर सभी को अच्छी से मिला लिया है तो अब यह हलवा हमारा बन करके त्यार है तो इस हलवे को सर्व करने से पहले हम इसमें एक चमज घी ओर डाल देते हैं और अगर आप चाहें तो हलवे में बाकी बचा सारा घी डाल सकते हैं तो अगर हम हलवे में उपर से घी डालते हैं तो हलवे का टेस्ट डबल हो जाता है और हलवा दिखने में भी बहुती सुन्दर दिखता है तो आप जब भी हल्वा बनाए इसमें उपर से घी जरूर से डाले और यह देखिए मैंने यहाँ पर घी को अच्छी तरह से मिला लिया है तो अब यह हल्वा हमारा बन करके त्यार है हम गेश को बन कर देते हैं और इस हल्वे को हम गर्मा गर्म एक बतन में निकाल लेते हैं और अब हम इस हल्वे की उपर से गटेवे ड्राइब फूर्ट से से इसकी गारिश कर देते हैं तो इलिची दोस्तों हमारा बहुत ही स्वाधिश्ट मूंग दाल का हल्वा बन करके त्यार है तो आप एक बार इस तरह से मूंग दाल का हल्वा बनाए और मुझे बताए कि आपका हल्वा कैसा बना है तो अगर आपको मेरी आज की रेसेपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें वीडियो को शेयर करें और मेरी फोचन चाला को सब्सक्राइब करें और साथ में बैल आइकन को जरूर सप्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली हर रेसेपी का नोटिपिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो दोस्तों आपका भूद भूद धन्यवाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए तो मिलते हैं एक नए रेसेपी के साथ तब तक लिए बाई